असलाम अलेकुम प्यारे प्यारे लोगों I hope you all are doing well So, आज की वीडियो में आपको मैं ऐसे Amazing Vitamin EOL के benefits और tricks बताने वाली हूँ जो आपके daily life में बहुत awesome काम करने वाले हैं अच्छा, इस सारी वो tricks हैं जो के पिछले दो महिने मैंने use की हैं और जिनके results मुझे बहुत अच्छे मिलें अच्छे थोड़ से disclaimer देना था मैंने जब video edit करने लगी तो video 21 minute की निकल आई थी सो बस मैंने इस सोचा कि मैं video दो parts में split करके upload करती हूँ लेकिन मैं normally कोशिश करती हूँ कि video मैंने ज़्यादा लंबी ना हो लेकिन इस बार ज़रा ऐसा हो गया क्योंकि मैंने काफ़े detail में share करते है actually मैं खुद बढ़ी excited दी कि मुझे इतने अच्छे benefits मिलने थी तो मैंने सुचा ज़रा detail में सही से सबको बताती हूँ तो इस तक कर विडियो थोड़ी से लंबी हो गई है खेर आपको इस पार्ट में आपको पांच benefits मिलने वाले हैं और अगले पार्ट में आपको तीन अच्छा थोड़ा प्रोड़क्स के वारे हैं बतादू यह जो बॉटल रखी हुई है यह हिमानी हर्बल्स का vitamin E oil है जो कि वसीम बदामी का brand है इसमें 30 ml होता है प्राइस 270 है मुझे अच्छा इसलिए लगता है क्योंकि यह थोड़ा lightweight है जबके capsules का material आपको थोड़ा सा heavy feel होता है आपके face पे बाकि आपके मर्स यह जवाब रहना चाहो तो अब आप सूच रहोगा के capsules red क्यों है मैंने जो देखी है जो मैंने मंगवाई है वो तो green है तो कुई tension नहीं भाई जो मेरे पास capsules लेना वो 400 mg यह नहीं के 400 पावर की है और जो green वाले आपने avion capsules मंगवाई है वो 200 पावर की है यह 200 mg की है तो tension कोई नहीं है जहां मैंने यह capsule एक यूज की है वहाँ पर आप वाली capsule दो यूज कर लेना जहां मैं दो करूँगी वहाँ आप चार कर लेना simple अच्छा बहुत मज़गी 5 remedies है आप लोग बहुत इंजवाय करने वाले हो बहुत ही amazing benefits हैं वो and I hope कि आपके लिए वह बहुत effective थाबित होगी तो let's start जी से तो first tip मैं आपको बताने वाली हूँ वो है आपकी extreme hair growth आपके बालों की hair growth 2x नहीं 3x नहीं बलके इंशालला 4x होजएगी जो लोग को issue होता है कि बाल grow नहीं कर रहे हैं अब एक age पर आके वो बोलते हैं कि नहीं बस इतनी length है अब इस पर stuck हो गया है इस अगर length बड़ी नीड़ी है तो आपने बस oiling करनी है देंगे जैसे हमें अपने body में nutrition की और खाने की नीड होती है वैसे हमारे बालों को भी खाने की नीड होती है तो उसके लिए oiling करना बहुत ज़रूरी हो था वीक में एक बार कर लो बस अब आसके लोगडाउन चल रहे हैं को टेंशन तो ही ने सारे घर पर फ्री हो तो कम से कम वीक में दो बार कर लो आप तो आपने उसके बाद बस यह करना है आपने बस वह और बार करना है उसका मसाज करने के बाद ज़रा ज़ादा ओए लगा कर दो तीन घंटे के लिए छोड़ दो फिर आप उसको वाश कर लो गरम पानी से लेकिन खोश करो शैंपू जादा हार्श यूज ना करो बेबी शैंपू यूज करो जॉंस ना करो बेब ठीक है जी यह होगिया ओइल नाओ आइम गोइंग टो एड आमला रीठा सीका काई पाउडर यह आपको एजिली किसी भी पंसार शॉप से मल जायागा ठीक है और बहुत सस्ता मिलेगा महेंगा बिलकुल भी नहीं है इस पाउडर के आपने समैड करनी है एक चमच यह आपक इस ग्रोथ कर देगा प्लस आपके तमाम किसम की प्रॉबलम्स को डृडील करेगा अगर आपके सर में जो है बहुत अर डेंडर af ऐसको खत्म कर देगा इसके लाव अगर आपके बाल काले नहीं है तो मेली सी काहिए आपको काला कर देगी नाओ में ऐड कर रही है उसमें वाइटमीन ए की दो कैपसुल्स अब देखें इसे मैंने डाली विए 400 एमजी वाली जो के लाल है अगर आप ग्रीन यूज करने जा रहे हो तो मैं आपको बता दूँ वो 200 एमजी की होती है तो उसको आपको यूज करना पड़ेगा चार कैपसुल्स मैं तो यहाँ दो कर रहे उसके बाद अब अपनी यह प्याली यह कोई प्लेट जिसमें भी आपने तेल यह मिक्स किया है उस देख्ची में इस वाली प्याली को डाल दो इसको बहुत वालना नहीं है तेज घरम नहीं करना बस थोड़ी सी हीट प्रोइट करनी है ताकर यह चीज़े यह जान हो जाए है एक चमच ठीक है बहुत कोई सी रेमेडी है बहुत एजी है और मज़े के बात है आपके जो इसके नहीं होती है जो डैडी सकी नहीं होती है उसको यह फर्स्ट यूज में घायब कर देगी एन आपको इतने सॉफ्ट बेबी फूट फूट फील होंगे ना आप खुदी आ मिशम करोंगी अच्छी से मिक्स ठीक है गई अच्छी से मिक्स करेंगे में इसको इतना मियंक कर ओंगे कि एक विसकस सा मिक्स्ट 重ट बन जा है आपका क्रीम बन जाए तक्छी सी क्रिम बन चुकी हमारे पास यह अब आपने सुब्या करना है दोड़ी सी क्वाइन खूटि तो कि कम से कम वह kop Shins 1000 निकल सके थाय। कि तो या तर्फ निकल सके हमारी सवाल थाय प्लाइगज। लिए तो थोड़ी सी एफ़लगिते इसके बाद आप से क्रीम्aja सब्सकिति के सोगें। सो मुविंग ऑन टुवर्ड जार नेक्स्ट रेमेडी जो कि है आपके सूपर सिल्की और स्मूध हेर्स के लिए ओई मैं आपको बता सुक्यूं अब जो रेमेडी है वो थोड़ी कुएक्सी है जो कि मारे डेली रूटीन में चीज शामिल होती है जो कि है कंडिशनर जो कि हम कि युटन को थोड़ा सिल्की करने के लिए उनको थोड़ा फ्रेज्स है खतम करने के लिए जो लगाते हैं शी कंडिशनर उसमें आपने डालने यह दो कैपसूल अगर आपने दो कैपसूल डालने के वाईमिन एवाई एक तो जो जो होगा कि अए के युगा कि हाइब आप डिए कोई आपके प्लंपी और इसके लावट नेश्रल एक लिए बहुत कोई इसी बहुत एजी रेमडी करना आपने कुछ नहीं है आपने बस एक कैपसुल लेनी अपनी अगर आप यह यूश कर रहे हो तो आपने सेम वही काम करना अगर आप यह कैपसुल यूश करते हैं हम आपने इसको सिंप्ली अपने लिप्स metre अच्छ से मसाठ्व करने एच्छ से रप करने अपने हमागे करना करना ऋब राधली राधले सेने पहले आप यह काम कर लो छीकर रोजना आप मेंagu के बुस्पूनी अपनी केपसुल्स करो नो है कि अपने लिप्स पे आप इसको ऐसे से रब कर लो बहुत थिक सा ऑईल होता है यह आपको खुद भी अच्छा फील होगा प्लस जो आपकी खुड़दूरी और डेड़ी स्किन जो हुरी होती है ना जो जिस आप बोलते हो कि लिप्स पे से जो पैसकी सी स्किन बन जाती है तो जो प्लस प्लमपी और इतने नेश्रल कलर आपको जो पिंक जो रियल है बच्चों के पिंक बच्चों के पिंक उस टाइप के कलर आपको दुबार आजाएगा चापने मशाज करना है दोना होना कुछ नहीं बस आप इसको लगा के सोज़ाओ क्योंकि इसका साइड एफेक् करें नेट्फिक्स यहाँ पर जबहूं लगा रहते हैं पर जब सुबह उठता है बाफर जिया लाएटें के सबसे वाईटमीण E कैपसूल्स इया वाईटमीन E उयूस के यू से आपकी एसी रेमेडी बनाने वाले हैं इसी प्लमबास्टिक रेमेडी बनाने वालें जो कि लिए 20 लोग के जाता है आँखों के साइड पर पर जो जो पने लग जाता है या फिर जो छो यह थो पर लेंगे साथ जाएक के रिंग नीजह को पूल्सकार नहीं हो जाता है आपने उस टी बैग को बचा कर रख लेना है क्योंकि हमारी remedy इसी डिसकार्ड होने वाली टी बैग से होनी है तो मैं अपनी green tea होतम कर लो हुआ है तो remedy हमारी कुछ ऐसे है कि आपने अपना टी बैग ले लेना है और उसके बाद आपने लेनी है यह ऑइल डाल लेना है घ्यक है अब आप इसको थोड़ा सा स्को मैश कर लो ताके यह equally और evenly हर जगा फैल जाए अब हमें इसकी बैग साइड पर भी आसी करना है यह हमने डाल लिया हमें करना है इसको मैश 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 तोनों साइट पर होगी है अब थोड़ी सी इस वाले रेमिडी के लिए सिर्फ और सिफ एक कैपसुल ही यूज कर रही हूं ठीक है जी अब आपने करना किया है अब आपने अपनी आखें बंद करनी है यह ग्रीन टी है कही सेंसिटिव होती है थोड़ी सी गरम काफी रही है आपने टी बैग लेना है और इसको जेंटली प्रेस करना है पानी निकल रहा है निकलने दो को इशू नहीं है क्योंकि आपकी आँखें बंद कोई मसला नहीं होना वाला सबसे पहले जो वाइटेमिन ई-वाईल है वो आप के रिंकल्स को खतम करेंगा सो हुई नहीं बैस्टिक रेमिडी बस आपने इसको ऐसे थोड़ी थोड़ी दिर के लिए प्रेस करने अपने दोनों आखों पर कम से कम पांच से दस मिनट के लिए फिर आप इसको छोड़ दो और सो दिन में जेतनी बार आप ग्रीन टी पी रह करेंगा और इसके भी कोई नुक्सानात नहीं हैं तो इस वर फाइव अमेजिंग बैनेफिट्स और रेमेडीज ओव विटेमिन ए वाइल आपने यूजिंग फर सो लॉंग एंड बस मैं चारिट की डिटेल में शेयर करों डिटेल इतनी डिटेल होई है वीडियो तनी नेक्सट पार्ट इंशालला बहुत जल्दी डाल दूंगी मैं तो अंटिल एट अलहाफिज और टेक्यर